Gadit mantra में आपका स्वागत है। Allahabad High Court के stenographer, junior assistant and paid apprentice की स्किल टेस्ट डेट एंड जो ग्रुप डी का एग्जाम है, मेंस का एग्जाम है, उसकी डेट कब होगी, यानी कि कब इसका एग्जाम होगा और स्किल टेस्ट का एग्जाम कब होगा। तो क्या इसका एग्ज़ाम फरवरी में होगा? तो भैया अभी ऑफिशियल डाटा तो कुछ नहीं आया है, लेकिन ये आप थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं। फिर भी इस अनुमान के हिसाब से भी जैसे पिछला डाटा आप उठाकर देखेंगे कि आ, कब स्किल हुआ था, तो ये मान के चलिए जब रिटर्न के रिटर्न हुआ था 20 से 21 जनवरी को और आपका 8 से 11 मार्च के बीच में स्किल हो गया था। तो उन्होंने बहुत तेज़ प्रोसेस किया हुआ था, आंसर की भी 2-3 दिन में आ गई थी। लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि एग्ज़ाम हुए पूरे 15 से ज़्यादा दिन हो चुके हैं, यानी कि 10 तारीख को पहला ड्राइवर का एग्ज़ाम था, 11 तारीख को 11 दिसंबर को आपका Stenographer का एग्ज़ाम था, और आज 31 तारीख यानी पूरी 20 से 21 दिन हो गए और ये कान में तेल डाले हुए अभी आंसर की तक नहीं दी है। तो क्या इसका स्किल टेस्ट फरवरी में होगा? तो बहुत सारे लोग परेशान हैं कि कब इसका स्किल होगा। तो भैया पहले आप थोड़ा सा पुराना डाटा देख लें, तब आपको ज़्यादा थोड़ा सा आइडिया रहेगा। तो देखेंगे 2018 वाला ये डाटा आपके सामने है, इसमें जो है फॉर्म की आप देख, देख सकते हैं कि 15/11/2018 को रिलीज़ हुआ था, एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था 6/12/2018 को। इसकी लास्ट डेट थी 26/12/2018, यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे कि 20 दिन सिर्फ एग्ज़ाम के दिए ऑनलाइन फॉर्म के लिए दिए गए थे। और इसके बाद ग्रुप डी का और क्लरिकल पोस्ट का जो एग्ज़ाम था 20/1/2019 को हुआ था और ड्राइवर Stenographer का एग्ज़ाम 21/1/2019 को हुआ था। तो यहाँ आप देखेंगे कि प्रोसेस तो वही रहा है, एग्ज़ाम का प्रोसेस बिल्कुल सेम रहा है कि इतनी जल्दी इन्होंने भी एग्ज़ाम करवा लिया। आप देख रहे हैं कि आ, आ, मतलब 11 तारीख से एग्ज़ाम था और 13 तारीख को एंड हुआ था, यानी कि एक महीने के अंदर अंदर इन्होंने एग्ज़ाम करवा लिया है। लेकिन इनकी आप यहाँ से देखेंगे कि जो आंसर की है वो 24 से 28 के बीच में ओपन हो गई थी, यानी कि 21 को पेपर हुआ था, 3 दिन में आंसर की आ गई थी। लेकिन अभी तक जो एग्ज़ाम हुए उनकी आंसर की नहीं आई, 21 दिन पूरे हो चुके हैं। अब हम यहाँ आगे देखेंगे कि जो मेंस का एग्ज़ाम यानी कि मेंस हुआ था ग्रुप डी का और स्किल टेस्ट हुआ था आपका ग्रुप सी एंड Stenographer का, तो वो 8 मार्च से 11 मार्च के बीच हुआ था। और यहाँ देखेंगे फाइनल रिजल्ट भी Stenographer का बहुत जल्दी आ गया, यानी कि आप देखेंगे 3/6/2019 लगभग 6 महीने के अंदर Stenographer का फाइनल रिजल्ट भी जारी हो चुका था। तो मतलब पिछला प्रोसेस जो था बहुत तेज़ था, और जबकि इस बार क्या है आंसर की भी नहीं आई अभी। तो ये एक दो तीन रीज़न हो सकते हैं कि पहला कि जो वो अभी सर्दियों की छुट्टियां चल रही हैं Allahabad High Court की, तो हो सकता है कि इसके चक्कर में आंसर की ना रिलीज की, की गई हो, लेकिन वैसे रिलीज कर देना चाहिए। तो मान लो यदि आज आंसर की नहीं आती है तो ये मान के चलिए फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में आपकी आंसर की तो आ ही जाएगी, यानी कि चांसेस पूरे पूरे हैं। और रिजल्ट आपका डिले हो जाएगा, मतलब जो जो रिजल्ट है वो लगभग लगभग आपका एंड ऑफ जनवरी पे जाएगा। यदि मतलब पिछला प्रोसेस होता तो उसके हिसाब से बहुत तेज़ काम होता था। आप देखने पूरी डिटेल मैंने इसमें बताई हुई है, ठीक है। जबकि आपको पता है कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था कि भैया Allahabad High Court की जो वैकेंसीज हैं 2 महीने में फिल की जाएँ, तो भैया उनके ऑर्डर का कोई हमें नहीं लग रहा कि यहाँ पर कुछ मानने वाला कोई बैठा हुआ है, सब प्रोसेस लेट है। फिर भी ये मान के चलिए कि जो मुझे थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिली हुई है उसके हिसाब से आपका जो स्किल टेस्ट होगा वो सेकेंड वीक ऑफ फरवरी में होगा।
सेकेंड वीक ऑफ़ फरवरी में ये मान के चलिए आपके स्किल होने के लगभग लगभग चांसेस है, ठीक है। फिर भी यदि कुछ नया अपडेट होता है तो अभी ये थोड़ा सा मुझे इन्फॉर्मेशन मिली हुई है, उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। अब ये अंदर की थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है, क्या सही है क्या गलत है उसके बारे में बिल्कुल नहीं कह सकते, क्योंकि बस जिससे हमने पूछा हुआ वो एक्चुअली ऑलरेडी वर्किंग है, तो उन्होंने उनको किसी ने इन्फॉर्मेशन दिया होगा कि क्या प्रोसेस चल रहा है, तो उसके हिसाब से मैंने आपको बता दिया है, ठीक। तो फिर भी एक अनुमान आप लगा के चल सकते हैं कि आपका सेकेंड वीक ऑफ फरवरी में स्किल टेस्ट होगा, तो उसी के हिसाब से आप प्रिपरेशन करें, ठीक है। आगे यदि कुछ नया अपडेट आता है ऑफिशियल साइट में तो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर देना। Thanks for your time.